नेशनल रिसोर्स के ही अंतरगत कुछ ऐसे देश होते हैं जिनकी boundaries water body से contact होती है जैसे कि भारत की बात करें तो भारत का जो है वो समुंदरी तट है तो समुंदरी तट में जो भारत का भूमी वाला हिस्सा है land bodies है उस land bodies से 12 nautical miles यानि तकरीबन 22 km जो है वो land से ocean का जो हिस्सा होता है वो हिस्सा भी जो है वो national resources की श्रेणी में आता है इस portion को आप ध्यान से देखिएगा तो आपको पता चल सकता है कि यह जो है वो national resources का ही हिस्सा होता है इसके बाद next classification आता है इसका international resources international resources यानि किसी भी देश की जो water bodies के बाद का 200 nautical miles के बाद का जो छेत्र होता है उस पे किसी individual international institutions का control होता है international institutions उसको control करती है यानि वहाँ जाने आने का permission उस institution से लेना पड़ता है वैसे area को वैसे छेत्र को जो है वो international resources की श्रेणी में रखा जाता है इसके बाद next आपका classification आता है जो है वो on the basis of status of development status of development में सबसे पहले आता है potential resources potential resources क्या होता है कि ऐसा resources जिसका उपयोग जो है वो भारत में नहीं किया जा रहा वो resources भारत में मौझूद है लेकिन उसका उपयोग जो है वो अभी नहीं किया जा रहा जैसे कि western part of Rajasthan की बात करें western part of Gujarat की बात करें जहां बहुत बड़ी मात्रा में जो है वो solar energy हमें मिल सकती है लेकिन उस पैमाने पर उसका इस्तेमाल हम नहीं कर पा रहे हैं इसके बाद next आपको आता है developed resources developed resources में जो है वो हम जिस resources की quality quantity method of utilization impact of utilization इन सभी चीजों को determine करका इस्तेमाल करते हैं उन resources को हम developed resources की श्रेणी में रखते हैं इसके बाद जो है वो next आता है stock resources नाम से ही पता चल रहा stock resources यानि ऐसा resources जो हमारे पास मौजूद है जिसके बारे में हम जानते भी हैं लेकिन हमारे पास technology की कमी के कारण उस resources को हम इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं जैसे कि अगर हम बात करें water की तो water हम जानते हैं कि S2O से form हुआ है यानि hydrogen और oxygen से और hydrogen जो है वो एक energy का भी resource है लेकिन हमारे पास कोई method नहीं है वैसी technology नहीं है कि उस water components को जो है वो हम hydrogen और oxygen में separate करकर बाट कर अलग करकर उसका इस्तेमाल हम as a resource के तोर पर as a energy के तोर पर हम कर सके ऐसे resources को जो है वो हम लोग stock resources की स्रेणी में रखते हैं नेक्स्ट आता है reserve resources, reserve resources क्या होता है? वैसा resources जो हमारे futures को ध्यान में रखकर, हमारे next generations को ध्यान में रखकर, उस resources को save किया गया है। या उसका use भी हम कर रहे हैं तो बहुत छोटे पैमाने पर यानि कम amount में use कर रहे हैं। बहुत बड़े scale पे इसका utilization नहीं हो रहा है। जैसे कि reverse पर dam बना कर जो है वो उससे हम electricity generate कर सकते हैं और इसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं लेकिन यह कम amount में किया जा रहा है और ऐसे resources को हम reserve resources की स्रेणी में रखते हैं